बिसमिल्लाहिर रख्मान रहीम, असलाओं अलेकम टूओं अच्छा मैं नाम है मुधसिर्ज जैसे कि आप लोग पूस्टे लिया तो आज एक नहीं और इंट्रेस्टिंग वीडियो और इन्टेटेन्मेंट स्पेशल वीडियो के साथ हाज़िव हूं जोस्तों आज की वीडियो में कुछ कुश्चंस भी मैंने आप लोग के रहे हुए और आज की वीडियो में लेकिने है कौन लेका है नाम पुछ जल्दी से क्या नाम है आपका मजहर अली अच्छा बिलकुल मजहर लिपाया आज की वीडियो हमाने लिए लेकर आए हैं आज का मेरा सवाल यह है कि आप लोग भी क्या आवाजों के पागल होते हो इसे मैं तो बह आपके लिए पास आपने बहुत ही आची आप वीडियोस बनाते हो या आपकी वीडियोस में बहुत मजाते हैं लेक्ने में फिर भी यार लोगों को क्या तक्लिफ होती है आप च्छी आप आपके लोग डिसलाइक करते हैं कमेंट्स करते हैं या डिसलाइक से मुझे फ़राग में परता हां कमेंट्स मुझे फ़राग इसलिए परता है क्योंके इस चैनल पर हमारी माय बहने भी इस चैनल को देख रही है तो यह लोग वो लोग है जिनके माय बहने नहीं हैं वो लो की लिंक चैनल की दिस्क्रिप्शन में लूँगा तो फिर आ जाएगे मेज ब्लाइन की वेबसाइड की तरफ से कौपी राइड हो जाएगे चैनल बंद अगर फ्रेंड्स आपको एफिस्टुडियो चाहिए है तो मुझे मेरे वट्सप नमबर पर कॉंटेक करिये प्लस ने टी वादे बादे बहुत हो गई आप करते हैं काम की बात काम की बाद यह के फिरंड्स आज हमने जो वीडियो बनाई है वह है गाम प्लेयर निंग फ्रेंड्स में एक और बात बता दूँ कि यह वीडियो जो है मजरबाई लेके हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दे दी हैं फ्रेंड्स एक वीडियो है जिसको लाइक करना आपने प्लीज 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 लाइक करना है और आज आप लोगों के लिए में एक टार्गट दे रहा हूं जो दूसरी चैनल की लिंक है पॉट्ट्री लवर्स वित आर जाली असमान जो बहुत अची आर्जें हैं हमारी और बहुत अची पॉट्री बड़ती है उस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करें और प्लीज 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 टूंडटरगे सिक्सिंगर शुनड़ों को हुए तो अगर मुझे आपना बहिं दो इंशरी चानल चैनल और आ फिर भी ये गंदे कमेंट्स करते हैं फिर भी अगर आप लोग दिसलाइक करते हैं और गंदे कमेंट्स करते हैं उन सब की अब चलते हैं वीडियो की जाने पर मजर भई यलो माइक पकड़ लो या हाई फ्रेंज आई टी फर ब्लाइंड के यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपका अपना दोस्त मजर अली आज के टिटोरियल में हम सिखेंगे गाम प्लेयर के बारे में हैं मैं आज आपको सिखांगा कि गाम प्लेयर को हम कैसे यूज करते हैं तो आई ये टिटोरियल शुरू करते हैं कर पहले हम यह जानेंगे कि गामप्लेयर है क्या है harmonisch एक क्प्रेयर है ऐक सफ्ट्वेंर है जो कंपीटर में इस्तिमाल किया जाता है जैसे वी एलछी मीडिया प्लेयर वी नम और विंडौ rugged एडिया प्लेयर होते हैं इसी तरह से गाम प्लेयर भी एक प्लेयर होता है जिसे आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं फालिपर डाट कॉम से मिल जाएगा आपको तो मैंने इसे इंस्टॉल कर लिया है तो टिटोरियल शुरू करने से पहले मैं आप सभी से यह गुजारिश करता हूं कि अगर आपने चैनल हमरा सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें तो आएगे चलते हैं टिटोरियल की तरफ गाम प्लेयर मैंने इंक्टॉल कर लिया है तो अब हम इसकी सेटिंग करेंगे गाम प्लेयर यहां पर ओपन हो चुका है यह अब हम इसे एफ फाइब से इसकी सेटिंग ओपन हो जाती है तो पहला है क्लोज बटन रिसेट कर सकते हैं सेटिंग इसकी रिसेट हो सकती है इसे हम चेक करेंगे पहला यह उक्षन है जर्नल सेटिंग इसे हम नर्चागी रखेंगे इसे हम चेक रखेंगे इसे हम चेक करेंगे इसे ब्युष करेंगे इसे बीटांटों सेय्ट इसे चेक करेंगे इसे चेक हिराने देंगे इसे इसे बीटांटिंग रखेंगे इसे ज़एख करते हैं इसे हम चैक करते हैं इसे हम चैक करते हैं इसे हम चैक करते हैं इसे आशी रहने देंगे English पह ही क्लोज बटन कर देते हैं यहां सेटिंग इसकी हो गई है गाम प्लेयर अब हम किसी फाइल पर चलते हैं कजिनर इसकी कुछ फाइले हैं यहां पर इसे हम प्लेय करेंगे तो अभी तो यह डिफाल्ट नहीं है तो infection कि गाम प्लेयर को default कैसे बनाए जाता है अभी हम अगर प्लेय करेंगे तो यह box मेडिया प्ले हो जाएगी क्योंकि पहले मैंने इसको डिफॉल्ट बनाए था विल्सी मेडिया प्लेयर को तो इसे हम डिफॉल्ट कैसे करेंगे अप्लिकेशन की कर दिये मैंने यहां पे और अब हम इसे ओपन लिंक सब मेनू में जाएंगे अगर आपकी सिस्टम में गाम प्लेयर नहीं आता है तो आप इसे किस तरह से डिफॉल्ट बनाएंगे तो मैं बताता हूँ अगर इसे यहां पे हम एंटर करतें तो यह गाम प्लेयर से प्लेयर तो हो जाएगी लेकिन डिफॉल्ट नहीं होगा यह चूज डिफॉल्ट प्रोग्राम में हम जाएंगे यहां पे इसने गाम प्लेयर दिखा दिया है और यहां से हम वील्च मेडिया प्लेयर को भी डिफॉल्ट करतें पहले से डिफॉल्ट है यह यहां पर हम एंटर करेंगे तो यह डिफॉल्ट हो जाएगा क्योंकि मेरे पास यह बहार ही दिखा रहा है लेकिन अगर आपके सिस्टम में यह बहार नहीं दिखाता है तो आपको करना क्या है यहां से ब्राउज बटन पर जाना है टैप करके यहां पर एंटर करते हैं जी हां तो हमारे जो प्रोग्राम होते हैं वो सी को लम में इंट्रॉल होते हैं तो यह अभी क्लोज है इसे हम राइट अरो से ओपन करते हैं प्रोग्राम फाइल क्लोज तो जो लोग 64-bit यूज कर रहे हैं वो प्रोग्राम फाइल एक्स-86 में जाएंगे तो वहां पर यह फाइल मिलेगी यह भी क्लोज है तो इसे हम उपन करते हैं एक्स-86 वाली जो फाइल है इसको 34 आइटम इसे मैंने राइट अरे से ओपन किया था तो अब हम यहां से जी करते हैं डाउन अरे से मिल जाएगा लेकिन अब हम इसे जी करते हैं इसे जी करते हैं तो यहां पर हम यहां आ kilka दिखा रहा हैं तो यहां पर हम एंटर करते हैं तो यहां पर इसने हमें कोई response नहीं दिया है, तो यहां से हम tap करते हैं, तो पंदरा इटम इसने यहां पर दिखाया हैं, और एक GAM नाम की फाइल है, वैसे GAM प्लेयर से बहुत सारी फाइले हैं इसके इंदर, तो जो GAM नाम की फाइल होगी, उसमें हम enter कर देंगे, तो यह default ह जाएगा, तो यहां पर हम इसे enter करते हैं, एक बार इसे और एंटर करते हैं, इस पेस करके मैंने इसे pause कर दिया है, अब यहां पर यह default हो गया है GAM प्लेयर, तो मैं इसे alt 4 करता हूँ, तो दोस्तों यहां पर यह, हम वही पर आ चुके हैं, जहां से हम चले थे, अब हम इसे enter करेंगे, तो गांप्लेयर से यह, प्लेयर हो जाएगी, तो दोस्तों यह, अब default हो चुका है, तो इसकी कुछ command मैं आपको बताता हूँ, जैसे हम right arrow से file को दिरे दिरे आगे बढ़ा सकते हैं, यह file दिरे दिरे आगे जाएगी, और left arrow से इसी तरह से हम back कर सकते हैं, पीछे कर सकते हैं, और page down से दूसरी file प्ले होती है, और page up से हम previous के और जाते हैं, तो करके देखते हैं, मैं down arrow से इसकी अवाद थोड़ी सी कम करता हूँ, कम हो गई है, right arrow करके आगे बढ़ाते हैं, यहां पर यह आगे आ चुकी है, और इसे left arrow से करेंगे तो पीछे जाएगी, ऐसे ही हम अगर shift right arrow से करेंगे तो बहुत सारी आगे जाएगी है, select हो करके, पुरा-पुरा scene आगे चला गया, ऐसे इस तरह से यह जा सकती है, और down arrow करते हैं, down arrow को हम अगर दबा के रखते हैं तो आवाज कम हो जाती है, और app arrow को दबा के रखते हैं तो आवाज जदा हो जाती है, page down करेंगे तो दूसरी file play होगी, page up करेंगे तो previous वाली file में हम वापैस से ले जाते हैं, तो यह इसकी कुछ command है, और अगर हम x करेंगे तो इस file का क्या हाल होता है, यह मैं आपको दिखाता हूं, अगर ऐसा नहीं हुआ, उशहन शाह की हाग, आपकी वाले हाख लेख लेख, इस पीट करेंगे, अब हम यह सी करते हैं, अब हम जानने ही सब क्या हुआ, यह कि बहुत तयर श्पीट आगई है, इस पीट बहुत तयज हो गई है, और बैक इस पेस से हम इसे शुरू से कर जाते हैं, शुरू से हो गई है, बैक इस पेस से बिल्कुल शुरू में चले जाते हैं, तो यह थी इसकी कुछ कमांड, इसे आडियो वीडियो दोनों ही तरह की फाइले प्ले हो जाती हैं, और अब यहां पर हमने इस पेस कर दिया है, और अब इसकी कुछ और सेटिंग के बारे मैं बताता हूं, करने के लिए पहले शचय कोम आपको, इसको आप dependency, इस प्ले आपके से भी कर सकते हैं, तो यहां पर हम इसकी इस सेटिंग को ओपन करने के लिए पहले श्यक्त करेंगे, फिर हम एम ऐल करेंगे यह अभे डिफौल्ट है, क्लासिकल में भी आप इसे प्ले कर सकते हैं यहीं पेंटर करेंगे तो यह क्लासिकल मोड पर प्ले हो जाएगी देखिए क्लब डान्स फुल बेज फुल बेज इन ट्रेबल लब्टॉग स्पीकर लार्ज होल जुक्र फुल बेज रखोंग तो दोस्तों ये था हमारा आज का टिटूरियल आपको कैसा लगा आप हमें जरूर बताएगा अपने कॉमेंट के जरीए और इसी के साथ मैं मजहर आपसे लेता हूं विदा मिलूंगा किसी और टिटूरियल के साथ दोस्तों अपना बहुत सारा खैल रखेगा झाल, तो तो एक साथ बनस रहा है जरू तोन यार आपसे लेता हूं